हेलो दोस्तों अंजली किचन में आपका स्वाकत है सर्दियों के मौसम में टमाटर हमें आसानी से मिल जाते हैं मार्केट में और वो भी एकदम लाल और रसीलेदार तो आज मैं टमाटर की रेसिपी आपके लिए लेके आए हूँ टॉमेटो केचप जिसे आप इजिली घर पे टमाटर लेने है प्याज एक कटोरी बीस लसुन की कलिया एक अध्रक का टुकड़ा विनेगर आधी कटोरी नमक स्वादानुसर छे कश्मेरी लाल मिर्च और एक कटोरी शकर सबसे पहले कडाए में टमाटर डाल देगे एक किलो टमाटर यहां पे लंबे काटे हुए है टम एक कटोरी लसुन की बीस कलिया डाल देगे एक चुटा अध्रक का टुकड़ा डालेगे शकर एक कटोरी लेगे यह सारी चीज़े हमें माप से ही लेने है और कश्मेरी लाल मिर्च छे डालेगे आधी कटोरी विनेगर डालेगे अभी इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेगे जब भी केचप बनाते है तभी टमाटर को कच्छे ही ले जाते है और जब हम सौस बनाते है तभी टमाटर को उबाला जाता है तो इस बात का खास ध्यान रखना है केचप में पानी का भाग एकदम से हटा दिया जाता है क्योंकि इसे हम ज्यादा टाइम के लिए स्टोर करके रखते है अभी इसमें हम नमक डालेगे नमक हमें बहुत ही कम डालना है यहाँ पे मैंने आधी चमची नमक डाली हुई है आप चाहो तो नमक को स्किप भी कर सकते हो अभी इन सारी चीजों को ढखके 30 मिनिट के लिए पक पकने देगे अलिए 5 मिनित आप 15 मिनिट हो चुक है एक बार देख लेते हैं तमाटर हमारे पक चुक है और 15 मिनिट पकने देगे जिसने कि यह पानी का भाग ग्दम से खतम हो जाए जदको और 15 मिनिट के बाद देखोगे तो यह देखिए पानी का भाग एकदम से सुप गया है कमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं शक्कर का पानी भी एकदम खतम हो चुका है तो अब भी इसे हम ग्राइंड कर देते हैं तो यहाँ पर इसे मैं मिक्सिंग जार में ले लेते हूँ तो अभी मैं इसे ग्राइंड कर देते हूँ पानी बिल्कुल भी नहीं डाले गया तो देखे हमारा केचप तयार है तो अब चन्नी के मदर से चानके एक बॉल में ले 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 गये तो देखे एकदम डिलिशियस लालम लाल बाहर जैसा केचप बनके तयार है इसे आप 12 मेने तक स्टोर कर सकते हो एकदम ताजे लाल टमाटर से हमने ये केचप तयार किया है इस केचप को आप एंजोई किजिए पराटे के साथ धोसा, उत्तपम, इडली, एंडवीच, फ्रैंकी इन सब के साथ खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते है चलिए इसे सव कर देते है तो केसी लगी मेरी आज की रेसिपी मुझे कमेंड करके जरूर बताईए मेरी एसी और डिलिशियस रेसिपी देखने के लिए देखते रहे अंजोई की चन मिलती हैं और एक रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर